पुराणों और शास्त्रों के मुताबिक भगवान श्री कृष्ण विष्णु जी का अवतार हैं। विष्णु जी ने माता देवकी और वासुदेव जी के वंश में कान्हा के रूप में जन्म लिया था। पृथ्वी को पाप से मुक्ति दिलाने के लिए कन्हैया पृथ्वी पर अवतरित हुए थे। उनका पूरा जीवन मानव जाति के लिए सीख था। बचपन में गोकुल और वृंदावन में अपने नटखट रवैये और शैतानियों से उन्होंने खेल खेल में लोगों को सही और गलत सिखाया। गांव की महिलाएं और लड़कियां जो यमुना में स्नान करने जाती थी, उनके कपड़े चुराकर कान्हा ने एक बड़ा संदेश दिया। राधा से प्रेम किया लेकिन विवाह नहीं किया। इसके जरिए भी उन्होंने धर्म और कर्म के बारे में सिखाया। महाभारत में अर्जुन का सारथी बन पाप और असत्य के खिलाफ युद्ध के लिए अपनों के विरुद्ध खड़े होने का पाठ पढ़ाया। धर्म विशेषज्ञों के मुताबिक श्री कृष्ण के बताए मार्ग पर चलकर जीवन की कठिनाइयों को दूर कर सकते हैं। उनके जीवन की कुछ बातों को अपनाकर कोई भी अपनी जिंदगी में सफलता को प्राप्त कर सकता है। दोस्तों, आज ऐसी ही 5 बातें जो हम श्री कृष्ण से सीख सकते हैं, मैं आपको बताने जा रहा हूं। लर्निंग नंबर 1, मुश्किल वक्त में साथ दें। सुदामा एक गरीब ब्राह्मण थे और कृष्ण द्वारिकाधीश यानी एक राजा बन चुके थे। लेकिन जब सुदामा को मदद की जरूरत थी तो कृष्ण ने उनका साथ दिया। जब द्रौपदी का चीरहरण हो रहा था तो भगवान कृष्ण उनकी मदद के लिए आगे आए। जब पांडव और कौरवों का मुकाबला हुआ तब भले ही कौरवों के पास ज्यादा सेना, बड़े बड़े धुरंधर थे, लेकिन कृष्ण ने अपने मित्रों यानी पांडवों का साथ दिया। जब भी किसी को कृष्ण की मदद की आवश्यकता होती है तो कान्हा हमेशा उनकी मदद के लिए आगे आते हैं। लर्निंग नंबर 2, दोस्ती में हैसियत ना देखें। कृष्ण और सुदामा की मित्रता की मिसाल दी जाती है, एक राजा और एक गरीब। बचपन में शिक्षा के दौरान वो दोनों आश्रम में मिले थे। सालों बाद परिस्थितियां बदली, सुदामा की आर्थिक हालात खराब हो गई, लेकिन केशव को सुदामा के गरीब होने या भिक्षा मांगकर परिवार का भरण पोषण करने पर कोई शर्मिंदगी नहीं थी। उनके लिए सुदामा बाल सखा थे, सुख दुख के साथी थे। एक राजा होते हुए भी उन्होंने सुदामा के महल आने पर उनका बहुत अच्छे से आदर सत्कार किया, खुद सुदामा के चरणों को धोया। मित्रता में कन्हैया ने कभी भी हैसियत नहीं देखी। लर्निंग नंबर 3, सही राह पर चलने की सलाह। श्री कृष्ण खुद धर्म के मार्ग पर चले और अन्य लोगों को भी सही मार्ग पर चलने की प्रेरणा दी।
धर्म की रक्षा के लिए श्री krishna ने कौरवों की सेना का सामना करने के लिए पांडवों को प्रेरित किया। जब युद्ध के मैदान में अर्जुन के सामने उनके परिवार के लोग खड़े थे, जिनसे युद्ध करने में वो व्याकुल हो रहे थे, तो Krishna ने अर्जुन को गीता का पाठ सुनाया। सारथी बनकर पूरे युद्ध में अर्जुन के साथ चलते रहे और धर्म की लड़ाई में पांडवों का साथ दिया। लर्निंग नंबर 4, शांति का पाठ। भले ही महाभारत के युद्ध में श्री krishna ने अर्जुन का सारथी बन उनकी सहायता की, भले ही Krishna ने गीता का उपदेश देकर अर्जुन को अपने ही रिश्तेदारों से युद्ध करने के लिए प्रेरित किया, लेकिन जब इस युद्ध का आगाज होने वाला था तो कन्हैया ने महाभारत रोकने का प्रयत्न भी किया था। वो स्वयं कौरवों के पास पांडवों का शांतिदूत बनकर गए थे। वो चाहते थे कि वो ये विवाद शांति से निपटाएं। हालांकि कौरवों ने उनके प्रस्ताव को ठुकरा दिया और महाभारत का युद्ध फिर भी हुआ। लर्निंग नंबर 5, प्रेम आध्यात्मिक है। Krishna और राधा का नाम हमेशा एक दूसरे के साथ लिया जाता है। राधा रानी Krishna की प्रेमिका थी, लेकिन दोनों ने विवाह नहीं किया। Krishna ने अपने प्रेम और विवाह से लोगों को यह समझाया कि प्यार आत्मा का रिश्ता है, भौतिकता नहीं। राधा उनकी आत्मा थी। राधा और Krishna एक ही हैं। आत्मा और शरीर की शादी नहीं होती, वो तो एक ही होते हैं। इसके अलावा Krishna ने यह भी शिक्षा दी कि प्रेम में मुकम्मल ना होने पर अपने कर्तव्यों से विमुख नहीं होना चाहिए। जीवन से हार मानकर प्रेम के पीछे भागने से बेहतर है कि वो काम करें जिसके लिए आप इस दुनिया में आए हैं, अपनी जिम्मेदारियों का निर्वहन करें। दोस्तों, श्री krishna की कहानियां चाहे आप किताबों में पढ़ें या टीवी पर देखें, अगर आप इन पर गौर देंगे तो आपको मालूम होगा कि इनसे आपको जिंदगी में बहुत सीख मिलती है। भगवान Krishna के इन सीखों को अपनाकर आप भी अपनी जिंदगी को खुशनुमा बना सकते हैं और एक अच्छे इंसान बन सकते हैं। तो आप सभी को janmashtami की ढेर सारी बधाइयां।